हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं मटर पनीर। मटर पनीर तो ऐसे सभी लोग बना लेते हैं, बट आज हम कुछ अलग तरीके से बनाने वाले हैं। गाँव में लोग कैसे मटर पनीर बनाते हैं, आज हम वो बताने वाले हैं कि कैसे मटर पनीर गाँव में बनता है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें और कमेंट में ज़रूर बताएँ कि हमारी रेसिपी बनी कैसी है। तो हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। हमने लिया है ढाई सौ ग्राम पनीर और एक कटोरी मटर छील के लिया है, टमाटर है और दो मीडियम साइज़ की प्याज को हमने कट कर लिया है, एक बड़ा लहसुन छील लिया है, अदरक का टुकड़ा और तीन से चार हरी मिर्ची। अब हम सारे मसाले को एक साथ पीस लेंगे। लहसुन, प्याज, मिर्च, अदरक का टुकड़ा एक साथ ही हम पीस लेंगे मिक्सर में। आप चाहे तो सिलबट्टे पे भी पीस सकते हैं, मिक्सर में भी पीस सकते हैं। तो अब हम मसाले को पीस लिए हैं। अब हम बनाना शुरू करते हैं। कढ़ाई गर्म हो गई तो कढ़ाई में हमने तेल डाल दिया। तेल हमने सरसों का यूज किया है, आप सरसों की जगह रिफाइन भी यूज कर सकते हैं। तेल गर्म हो गया तो हमने एक चम्मच जीरा डाल दिया। साथ में हमने दो लौंग, दो काली मिर्च और एक छोटी इलायची डाल दिया है। जीरा चटक गया है तो हमने जो पिसा हुआ मसाला है उसको डाल दिया। मसाले को हम मीडियम आंच पे दो मिनट के लिए भूनेंगे। आंच को बहुत तेज़ नहीं रखना है, मीडियम आंच पे ही हम मसाला भूनेंगे ताकि प्याज और लहसुन का जो कच्चापन है वो निकल जाए। हमने दो टमाटर लिए हैं। टमाटर को हमने सिर्फ दो भाग में कट कर लिए हैं और साथ में टमाटर को भी हम भूनेंगे। टमाटर को गलाने के लिए हम अभी नमक साथ में डाल देते हैं। नमक के साथ टमाटर जल्दी से गल जाएगा तो हमने अभी नमक भी डाल दिया है। नमक थोड़ा ही डालेंगे टेस्ट के हिसाब से। और अभी हम इसे ढक्कन ढक करके पाँच मिनट के लिए हम ऐसे ही छोड़ देंगे। आँच को मीडियम ही रखना है। मीडियम आंच पे हम इसे पाँच मिनट तक पकने देंगे। तब हम इसका ढक्कन लगा के छोड़ देते हैं इसे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट हो गए तो अब हम इसे चेक कर लेते हैं। टमाटर हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं और लहसुन और प्याज का जो मसाला है वो भी अच्छे से पक चुका है। तो अभी हम टमाटर का जो छिलका है वो निकाल लेते हैं। बड़े ही आसानी से छिलका निकल जाता है। तो ऐसे ही सारे टमाटर से हम छिलके निकाल लेंगे और टमाटर को ऐसे ही हम अच्छे से मैश कर लेंगे। अब हम इसी के साथ कुछ मसाले भी ऐड कर लेते हैं। तो हमने थोड़ा सा हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला, थोड़ा सा पनीर मसाला और एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए डाल दिए। मसाले को भी हम साथ में अब भून लेंगे।
मीडियम आंच पे ही मसाले को भी भूनेंगे। आँच को बहुत तेज़ नहीं रखना है। मसाला को अच्छे से भूनने के लिए हमने थोड़ा सा पानी डाल दिया है। और इसी के साथ अब हम मटर भी डाल देंगे। अगर फ्रोज़न मटर है तो आप बाद में डालें और अगर फ्रेश मटर है तो इसी के साथ डाल देंगे और पाँच से सात मिनट के लिए ढक्कन ढक करके हम रख देंगे पकने के लिए। मटर भी हमारे अच्छे से पक जाएगी। तो हम ढक्कन ढक करके पाँच से सात मिनट के लिए हम पकाएँगे अच्छे से। अभी हमारा मसाला भी अच्छे से पक चुका है और मटर भी पक गई है। तो अब हम उसकी ग्रेवी बनाएँगे। ग्रेवी बनाने के लिए आपको जितनी भी ग्रेवी की आवश्यकता हो उतना पानी डालें। हमने ग्रेवी बनाने के लिए एक गिलास पानी का यूज़ किया है। आप अपने हिसाब से पानी कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। तो हमें जितनी ग्रेवी की ज़रूरत है, हमने उतना ही पानी डाला, हमने एक गिलास पानी डाल दिया। अब पानी में हम एक उबाल आने देंगे। एक उबाल आ गया है तो अब हम इसमें पनीर को भी डाल देते हैं। पनीर को डाल के हम अच्छे से चला लेंगे और ढक्कन ढक करके हम दो से तीन मिनट के लिए धीमी आंच पे पनीर को पकाएँगे। अभी हमारी पनीर बन के बिल्कुल तैयार हो चुकी है तो अब हम इसमें थोड़ा सा धनिया डाल देते हैं। धनिया से इसका टेस्ट और भी अच्छा आएगा। तो हम इसमें धनिया ऐड कर लेते हैं थोड़ा। कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा कि हमारी रेसिपी बनी कैसी है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि हमारी रेसिपी बनी कैसी है।